हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths masti में। मैं सनी देवल आप सभी के लिए आज वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का जो सीरीज चल रहा है, यानी कि पिछले सेशन में हम लोग पढ़े थे ए से रिलेटेड, यानी फोबिया का ए पार्ट पढ़े थे। ए का जो फोबिया से था, ऑटोफोबिया था, एकॉस्टिकोफोबिया था, एरोफोबिया था और एयर फोबिया था, तो वो सभी चीज़ हम उसमें पढ़े थे। तो उसी का ये अगला पार्ट है जो उसमें बच गया है, हम इसमें पढ़ेंगे। अगर इसमें भी नहीं हुआ तो हम नेक्स्ट क्लास में इसको कंप्लीट कर लेंगे। जितना भी फोबिया है सब डर को ख़त्म करना है। फोबिया का मतलब ही होता है डर। तो चलिए बिना कोई विलंब किए हुए बढ़ते हैं आज के क्लास की ओर। देखिए दोस्तों, पिछले क्लास में हम लोग ने ए से रिलेटेड फोबिया पढ़ा था। ए का फोबिया हम लोग पिछले सेशन में पढ़ चुके हैं। जो भी छात्र नहीं पढ़े हैं पहले वहां से जाकर ए का पढ़ लीजिएगा। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बी प्लस सी का, यानी बी से रिलेटेड और सी से रिलेटेड जितना फोबिया हो सकता है उन सभी फोबिया को हम लोग देखेंगे। पहला फो-, फोबिया लिखा हुआ है बैक्टीरियोफोबिया। हम बताए हैं फोबिया का मतलब ही होता है फियर, यानी कि एक प्रकार का होता है डर। किसी चीज से आप डरते हैं तो इंग्लिश में उसको फोबिया कहते हैं। तो फियर, अब पहले वाला देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ बैक्टीरियोफोबिया। अब बैक्टीरियो से फोबिया में 75% याद रखिएगा, फोबिया में 75% उसके पहले वाला पढ़िएगा ना तो बहुत आसान होता है। बस 25% समझ लीजिए, वो थोड़ा थोड़ा अनाप शनाप दे देगा जो समझ में नहीं आएगा। और एक बार हम समझा देंगे तो ऑटोमेटिक सब क्लियर हो जाएगा। बैक्टीरियोफोबिया, फोबिया का मतलब होता है फियर, अब बैक्टीरियो तो फियर ऑफ बैक्टीरिया। जिसको बैक्टीरिया से डर लगता हो, जिसको छोटा छोटा बैक्टीरिया देखकर डर जाता हो, जो हर चीज में इतना कीटाणु, बैक्टीरिया का मतलब होता है कीटाणु, तो कीटाणु कोई देखता होगा, जर्म्स देखता होगा तो उसको बड़ा डर लग जाता है। आ डर, डर लगेगा तो कोरोना से बचा हुआ रहेगा, क्योंकि कीटाणु क्या है से सब बचाएगा, वायरस वायरस से सब साफ उफ करके, तो हमेशा साफ करते रहेगा, बार बार हाथ साफ करते रहेगा। तो इसका मतलब फियर ऑफ बैक्टीरिया। कोई बच्चा को थोड़ा सा तन्नी को कीटाणु दिखा दीजिएगा तो डर जाएगा, तो इसका मतलब बैक्टीरियोफोबिया है। और फोबिया का मतलब हम बता चुके हैं, ये परमानेंट बीमारी नहीं है, ये आपका समय के साथ ठीक हो सकता है। अगर आप दिमाग में बैठा लिए तो ये ठीक हो जाएगा, ये कोई प्रकार का बीमारी नहीं होता है। अगला है बाथोफोबिया। तो पहले फोबिया का मतलब लिख लेते हैं। फोबिया का मतलब होता है फियर, यानी कि डर, अ फियर ऑफ बाथ। तो आपको पता होगा ज़्यादा गहरा में आप बात करने से क्या होता है, डर लगता होगा। जो भी व्यक्ति गांव से होंगे, जिसका घर गंगा किनारे या नदी किनारे घर होगा, तो गहराई में, ज़्यादा गहराई में बात नहीं करता होगा, यानी स्नान नहीं करता होगा। कम जगह में है तो कम ऊंचाई पर वो आराम से स्नान कर लेगा, मगर ज़्यादा गहराई में उसको स्नान करने में समस्या आ जाता है। तो बात करने में क्या है, समस्या है, कहाँ, तो गहरा में, तो फियर ऑफ डेप्थ कह सकते हैं। आपके एग्जाम में डायरेक्ट इसी तरीका से लिखा रहेगा फियर ऑफ डेप्थ। आपके पास चार ऑप्शन रहेगा, सेलेक्ट कर लीजिए कौन सही है और कौन गलत है। तो जिसको गहरा चीज से डर लगता होगा, मान के चलिए गहरा कुआं हो गया या गहरा कोई भी चीज देख कर उसको डर लगता है, तो उसको कह सकते हैं बाथोफोबिया। ये बात को ध्यान रखिएगा। डेप्थ है तो डेप्थ थिंग्स भी कर सकते हैं कि कोई ना कोई वस्तु होगा या कोई जगह होगा, कोई पैलेस होगा, यहाँ पैलेस भी लिख लीजिए। कोई वस्तु जगह से डर लगता होगा गहरा चीज से, तो उसके लिए शब्द बना बैथोफोबिया। अब है कार्डियोफोबिया, तो ये इसको भी देख लेते हैं। कार्डियोफोबिया ये बहुत आसान है। फोबिया का मतलब सबसे पहले लिख लीजिए फियर ऑफ, का, कार्डियो लिखा हुआ है तो कार्डियो हार्ट से रिलेट होता है, ये बात याद रखिएगा। जहां जहां कार्डियो शब्द रिलेट होगा ना, यानी जहां कार्डियो शब्द लिखल होगा उस सारा शब्द लिखल होगा हार्ट से, यानी जिसको हार्ट डिजीज कह सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर हार्ट डिजीज कह सकते हैं, जिसको हृदय के बीमारी से, हृदय के रोग से डर लगता होगा, हृदय में कुछ हो गया तो तुरंत डरा जाता होगा और डर से उसका बहुत कुछ समस्या हो सकता है, तो उसी को कह सकते हैं कार्डियोफोबिया। अगर आपको हृदय में कोई बीमारी होगा तो आप दिखाइएगा कार्डियोलॉजिस्ट से। किससे दिखाइएगा? कार्डियोलॉजिस्ट, यानी कार्डियोलॉजिस्ट। और कार्डियो का मतलब होता है हार्ट, तो डॉक्टर ऑफ हार्ट्स कह सकते हैं, डॉक्टर्स ऑफ हार्ट, जो हार्ट का जो डॉक्टर है उसी को बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट। और जहां जहां कार्डियो रहेगा उस सारा शब्द रिलेट करेगा हार्ट से, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये भी एक प्रकार का रूट वर्ड होता है। चीमाफोबिया, चीमाफोबिया बड़ा अटपटा सा शब्द है, इसको ध्यान से देखिएगा। चीमाफोबिया तो फियर ऑफ कोल्ड कह दीजिए, फियर ऑफ कोल्ड, जिसको ठंड से डर लगता है। अभी ठंड का समय है, हमको भी बहुत डर लगता है ठंड से। ठंड में एकदम बच बचा के रहना चाहिए ना, तो ये बार गए ठंड में कितना मुरबा सब ये ठंड में पार हो जाएगा अभी। तो चीमाफोबिया देखिएगा, इसको याद करने का तरीका बताते हैं। ठंड में जब आपको गर्मी लेना हो तो क्या लीजिएगा, चीलम लीजिएगा। क्या लीजिएगा, चीलम। तो वहीं से बना है चीलम, चीमाफोबिया, फियर ऑफ कोल्ड। ठंड में आप क्या लेते हैं, चीलम। याद करने का तरीका बताए हैं, पीना नहीं है या कोई गलत सेंस भी नहीं निकालना है, याद करने का तरीका है चीमाफोबिया। चीलम लेते हैं कब, तो ठंड में, तो फियर ऑफ कोल्ड, चीमाफोबिया, इस तरीका से याद करिएगा। क्रोमोफोबिया, क्रोमोफोबिया यहाँ देख लेते हैं, बहुत ही आसान शब्द है।
क्रोमोफोबिया, फोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ। अब क्रोमो का मतलब समझते हैं आप लोग, हर कोई मोबाइल चलाता है, अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो कोई मोबाइल पर ही देख रहे होंगे, 90% स्टूडेंट मोबाइल पर ही देख रहा होगा, 10% कुछ और में भी देख रहा होगा, कुछ टैब में देख रहा होगा, कुछ लैपटॉप में भी देख रहा होगा। क्रोमो, अब क्रोम में जाइएगा तो देखिएगा क्रोम बना हुआ रहता है इस प्रकार से, गोल रहेगा, चार गो इस तरह से ऐसे डॉट करके रहेगा। और क्रोम में चार कलर रहता है, लाल रहेगा, पीला रहेगा, ब्लू रहेगा और एक और कलर रहता है, ध्यान नहीं। तो क्रोम में क्या होता है, कलर रहता है, तो फियर ऑफ कलर्स कह दीजिए। जिसको रंग से नफरत हो उसके लिए शब्द बना क्रोमोफोबिया। अब क्रोम, क्रोम में क्या होता है, तो क्रोम कलर से मिलकर बना होता है, तो ये भी आसानी से याद हो जाएगा। क्रोम यानी फियर ऑफ कलर, जिसको रंग से डर लगता है उसके लिए शब्द बना क्रोमोफोबिया। साइबोफोबिया कह लीजिए या सीटोफोबिया, ये दोनों का मतलब सेम होता है। इसका मतलब होता है फियर ऑफ फूड्स, जिसको भोजन से डर लगता है उसके लिए शब्द बनता है साइबोफोबिया या सीटोफोबिया। ज्यादातर सीटोफोबिया पूछता है, ये बात को ध्यान रखिएगा। अब सीटो, अब जहां तहां तो आप बैठ कर भोजन नहीं ना कर सकते हैं कि जहां मन हुआ बैठ के भोजन स्टार्ट कर दीजिएगा, या किसी के में जाइएगा बैठ कर खाना खाना चालू कर दीजिएगा, तो ऐसा नहीं होता है। सिट, सिट का मतलब होता है बैठना। और याद कैसे रखना है कि जहां तहां हम लोग बैठ कर भोजन नहीं कर सकते हैं, डर लगता है। मान के चलिए नया जगह गए घूमने, मम्मी पापा टिफिन में दे देते हैं, जा बाबू रास्ता में खा लेना, डरे हम लोग निकालते नहीं है, होटल में दो गो सिंघाड़ा खा लेते हैं या कुछ भी खा लेते हैं, तो वो हम लोग को क्या लगता है, डर लगता है। क्या डर लगता है, तो फियर ऑफ फूड्स, कि हम अपना भोजन खाएंगे तो लोग क्या महसूस करेगा। अरे क्या महसूस करेगा, आपका भोजन है, आपका शरीर है, आप खाइएगा तो आपका लगेगा, तो इसमें डरना उरना नहीं है। तो वही सीटोफोबिया, जहाँ तहाँ आप लोग बैठ कर भोजन नहीं कर सकते हैं, वहीं से बना है सीटोफोबिया। अगला है क्लॉस्ट्रोफोबिया, ये तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ये तो इंपॉर्टेंट ही इंपॉर्टेंट है, ये बात को ध्यान रखिएगा। न जाने कितना बार पूछा है क्लस्ट्रोफोबिया, तो फियर ऑफ, हम लिख देते हैं इनक्लोज्ड प्लेसेस। इसका मतलब इनक्लोज प्लेसेस का मतलब समझिएगा, जिसको तन्नी को जगह से बंद कमरा से डर लगता हो उसके लिए शब्द बनता है क्लस्ट्रोफोबिया। क्या बोले बालक, जिसको कम जगह से, मान के चलिए एगो तन्नी को रूम में आपको बंद कर दिया जाए तो आप नॉर्मली हर कोई बेचैन हो जाएगा। एक रूम में अगर कोई को वो रख दिया जाए परमानेंट तो बेचैन हो जाएगा, और उससे भी छोटा मतलब एकदम कम जगह, मान के चलिए मेरा शरीर है छः फीट का और चौड़ा है तीन फीट, तो इतना वाला अगर आपका सेम साइज का है, मान लीजिए कमरे में आपको रख दिया जाए तो आपको कैसा महसूस होगा, तो एकदम बेचैनी होगा, लगेगा कि अब चल दिए अब चल दिए, ऐसा महसूस होने लगता है। तो क्लस्ट्रोफोबिया खाली एगो ई याद कर लीजिए, बाकी तो हमें सारा बता ही चुके हैं।
क्लेस्ट्रोफोबिया, इसका मतलब फियर ऑफ इनक्लोज प्लेसेस। ऐसे ही पूछेगा एग्जाम, एग्जाम में लिखल होगा फियर ऑफ इनक्लोज प्लेसेस, तो क्या दीजिएगा आप आंसर, इसका आंसर क्लेस्ट्रोफोबिया, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला है साइनोफोबिया, यहाँ से याद रखिएगा साइनो का मतलब होता है डॉग्स, यानी फियर ऑफ डॉग्स, जिसको कुत्ता से डर लगता है उसके लिए शब्द बना cynophobia, fear of dogs, fear of dogs. जरा कुत्ता से डर लगता है, कुत्ता से तो किसको डर नहीं लगता है। अभी भले ही शेर से किसी को डर ना लगे मगर कुत्ता से डर लगता है। रात में अगर निकल जाए किसी गली में, चार गो कुत्ता लगे आपके पीछे भौं भौं करने, समझ जाइए उस समय आपका क्या दुर्दशा होगा। उस समय लगेगा कि अब मेरा जीवन संकट में है। अरे शेर से डरिएगा तो तो दो ही गो ऑप्शन है, या तो वो आपको मार देगा ना तो आप उसको मार दीजिएगा, यह ना होगा। अगर जंगल में गए आप या कहीं बाई चांस शेर भेटा गया, चिड़ियाघर में ही आप गिर गए, या तो शेर आपको खा जाएगा ना तो आप में ताकत होगा तो आप उसको मार दीजिएगा, यह दो काम हो सकता है, तीसरा काम तो नहीं हो सकता है। मगर कुत्ता को क्या करिएगा, ना आप उसको मार सकते हैं, वो तो आपको जो कर, कर्म करेगा से वो भी नहीं मारेगा आपको, वो खाली तनका हल्का सा टच कर कर छोड़ देगा, वो जो टच किया ना वही में आपको सब कुछ याद करा देगा, ये बात को ध्यान रखिएगा। तो cynophobia fear of dogs. Cyber phobia, ये बहुत ही आसान चीज है। अच्छा हम पूछे कि साइबर में क्या होता है, तो कहिएगा सर साइबर और में साइबर कैफे में जाते हैं तो वहाँ कंप्यूटर और रखल होता है, मारे स्क्रीन और रहता है, टिपने टापने वाला रहता है। तो cyber phobia fear of computers कर लीजिए, जिसको कंप्यूटर से डर लगता है। ये पुरानका जमाना के लोग हैं, नयका जमाना के ना है, ये to D two G generation के हैं हम लोग, फोर जी जनरेशन। आप जितना नयका पैदा लेगा वो सब फाइव जी है। तो टू जी वाला के देखिएगा ना, मोबाइल रख ले रहेगा तन्नी को नोकिया वाला कनेक्टिंग पीपुल, बटन टिपेगा ओहो में फोन लगाने से डरेगा कि ई टिप देंगे तो डिलीट हो जाएगा, ई टिप देंगे तो डिलीट होगा, हालांकि ऐसा नहीं होता है। तो उसको कह सकते हैं साइबर फोबिया है। जितना ये बुढ़वा सब है, जो हमारे दादा के, के उम्र के हैं, वो सब साइबर फोबिया है। उसको नया मोबाइल दे दीजिएगा अपना और के बड़का वाला, तो कहेंगे अरे बाप रे भाई हम कैसे चलाएंगे, इसे हम समझे नहीं आता। तो वो सबको डरते हैं। डरते काहे हैं कि कुछ अंट संट हो जाएगा, टिपा जाएगा, डर इतना मन में बैठ गया कि वो लोग उसको ऑपरेट नहीं कर पाते हैं। तो cyber phobia fear of computer, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब अगला है क्राइनोफोबिया। क्राइनोफोबिया, इसको भी याद करने का तरीका बता देते हैं, याद रखिएगा। क्राइनोफोबिया याद रखिएगा होता है fear of waves.
वेव्स का मतलब हम लिखा देते हैं तरंग। अब तरंग का मतलब नहीं पूछना कि तरंग क्या होता है, तो तरंग यह सब ना होता है, वेव ऐसी रहेगा तरंग। अगर ग्राफ के रूप में अगर देखा जाए तो यही होता है वेव, और तो कुछ होता नहीं है। वेव, वेव का मतलब तरंग और वेव्स का मतलब तरंगे, एगो से ज़्यादा तरंग है। क्राइनोफोबिया, जब आप तरंग को देखे तो क्या करने लगे, क्राई करने लगे, रोने लगे, तो वहीं से शब्द बना क्राइनोफोबिया। देखिए ये इसका एटेमोलॉजी क्या है, इस शब्द का उत्पत्ति कहाँ से हुआ, हम लोग उस पर डिस्कस नहीं कर रहे हैं। अगर वो सब डिस्कस करने बैठ गए तो एक वो शब्द एक एक क्लास ले लेगा। दो गो वर्ड को डिस्कस करने में कब बना, बैक्टीरियोफोबिया का उत्पत्ति कहाँ से हुआ, पहला बार कहाँ से लिया गया, इसको किस लैंग्वेज में प्रयोग किया गया, ग्रीक है, इटालियन है, कहाँ से आया, किस तरीका से आया, तो वो सब डिस्कस नहीं कर रहे हैं हम लोग। सीधे पॉइंट ऑफ एग्जाम से तैयारी कर रहे हैं कि जो एग्जाम का मोस्टली रिपीटेड है या जो पॉसिबल है कि ये आएगा, उसी चीज़ को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो क्राइनोफोबिया फियर ऑफ वेव्स, ये भी आसानी से याद हो जाएगा। जब आप तरंग को देखिएगा तो आप क्या करिएगा, रोने लगिएगा। बच्चा आपको तरंग दिखा दीजिएगा तो क्या करेगा, रोने लगेगा। हालांकि हंसता है मगर वहां पर याद करने का तरीका है कि वो रोने लगेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। यहाँ तक सारा चीज़ क्लियर हो गया होगा। इस सेशन में बी और सी हम लोग पढ़ लिए, छोटा छोटा पढ़ेंगे, आराम से पढ़ना। और ये सारा सेशन में जाकर आप लोग को एक नोटबुक में लिखते होंगे तो बहुत खूबसूरती हुआ वाला बात हो गया। अगर नहीं लिखते हैं तो आप लोग जाइएगा सारा चीज़ को आसानी से और बहुत ही सजा कर, जिस तरीका से हम लोग डबल मार्कर का इस्तेमाल करते हैं। देखिए हम ब्लैक से इधर लिखे हैं और ब्लू से इसका डिस्कशन किए हैं। आप लोग भी यही करिएगा, ब्लैक से पूरा एक तरफ लिख लीजिएगा और ब्लू से इसका जो उसका रियल मीनिंग होता है, जो एग्जाम में पूछा जाता है, वो सब यहाँ पर लिख लीजिएगा। आप लोग इसको घेर घार नहीं करिएगा। देखिए हम यहाँ पर अंडरलाइन कर दिए हैं तो ये सब काम आपको नहीं करना है, आपको सिर्फ याद रखना है। ए वाला पार्ट में ए लिख लीजिएगा, बी प्लस सी में बी प्लस सी वाला लिख लीजिएगा, आसानी से सब चीज़ याद हो जाएगा। यहाँ तक आज के लिए रखते हैं, बाकी बात हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो उम्मीद है आज का क्लास बहुत ही खूबसूरती के साथ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस चैनल के साथ बने रहें। आपका दिन शुभ हो। Have a nice day. धन्यवाद।